साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal भर्ती परीक्षा का जो डीबी चल रहा है, जैसे मॉर्निंग में भी मैंने बताया था ये वीडियो में कि आपका आज डीबी है तो ये 28 होना चाहिए, 29 लिख गया है ये गलती से, ये होगा 28, ठीक है। तो 28 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट को कितने लोगों ने जो डीबी है वो स्किप किया है उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। देखो साथियों, अगर आप lekhpal भर्ती से संबंधित हैं और अगर आपकी कहीं जॉब है तो दोबारा सुन लीजिए साथियों, अगर कहीं आप जॉब कर रहे हो इस ग्रेड पे से अच्छे लेवल पर, तो आप उस जॉब को प्लीज़ कृपया करके ना छोड़ें। और दूसरी चीज़, इसमें डीबी ना कराएं, और ना तो आप जॉब करोगे ना कुछ करोगे, लेकिन इससे एक व्यक्ति की सीट ख़राब हो जाएगी। तो कृपया करके इस डीबी स्किप अभियान को आप सपोर्ट करिए, और आप अगर यहाँ सेलेक्ट हैं तो इसको डीबी को स्किप करिए, जिससे उस लो उन लोगों का भला हो जाएगा जो एकदम कट ऑफ के पास है या उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जॉब की, ठीक है। आपको ज़रूरत नहीं है, आप तो जॉब कर रहे हैं ऑलरेडी, ठीक है साथियों। अगर करें बात फर्स्ट शिफ्ट में 28 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट को कितने लोगों ने डीबी स्किप किया है, तो ये एवरेज मान के चलिए 45 से लेकर 55 के बीच में, अगर एवरेज की बात करेंगे मतलब 45 से 55 के बीच में जो डीबी स्किप हुआ है, लेकिन एवरेज की बात करेंगे तो 50 के समथिंग, सैंतालीस, अड़तालीस, पचास मान सकते हो आप, 50 ले सकते हो, 50 के समथिंग में लोगों ने डीबी स्किप किया है। तो डीबी स्किप कम नहीं जा रहा है, डीबी स्किप कम नहीं कम जाता तो सेकंड लिस्ट किसी कीमत पर नहीं निकलती। बात समझ लेना आप, जो सेकंड लिस्ट निकली है इसका परिणाम है कि इस बच्चे उतने मिल ही नहीं रहे हैं, अपेक्षित बच्चे जो आयोग ने बुलाए हैं, ठीक है साथियों। और एक चीज़ और मान लो, आरटीआई रिप्लाई के अकॉर्डिंग जो बताया गया था आयोग के द्वारा कि हमारे द्वारा 1.25 गुना बुलाए गए हैं, वो सही बात है। बाद बाकी तो जितने भी हैं वो जस्ट कट ऑफ पर हैं, या फिर वो बच्चे जो हैं एकदम जो जस्ट नंबर पे भी आ गए हैं, ठीक है, कट ऑफ पर हैं, या फिर उनको ले लिया जाता है सबको, जैसे शॉर्ट लिस्टिंग में लिया जाता है 33 गुना, 35 गुना, 15 गुना का इतना गुना हो जाता है, आप जानते हो उस चीज़ के लिए। तो वही है बाद बाकी 1.25 गुना है, तो छात्र छात्राएं मिल ही नहीं रहे हैं, इसलिए कट ऑफ निकाली गई है। थर्ड मतलब मतलब सेकंड लिस्ट निकाली गई थी, लेकिन थर्ड लिस्ट भी आएगी, वो उसके लिए नहीं आएगी कि बच्चे नहीं मिल रहे हैं, वो उसके लिए आएगी कि उजला प्रश्न में बदलाव हो गया है, ठीक है। अगर मुख्य सेविका की आंसर की की बात करें, रिवाइज आंसर की इसकी आनी है, तो आंसर की आपको बहुत जल्दी मिलेगा, इस हफ्ते में आपको आंसर की देखने को मिल जाएगी तुम्हारी मुख्य सेविका की। और मुख्य सेविका के रिजल्ट की बात करें तो मुख्य सेविका का रिजल्ट वही जनवरी में जाने वाला है, सीधी बात यह है, ठीक है। मुख्य सेविका का रिजल्ट भी आयोग के प्रायोरिटी में है, आयोग चाहता है ये बड़ी भर्ती है, छब्बीस सौ तिरानवे पोस्ट है, तो इस भर्ती को भी पूरा किया जाए समय से, तो जनवरी में आपका रिजल्ट आ जाएगा इसका भी। लेकिन रिवाइज आंसर की इस हफ्ते में ज़रूर अपलोड कर दी जाएगी आयोग के द्वारा वेबसाइट पर, ठीक है। तो एक अच्छी खबर आपके लिए मुख्य सेविका के लिए हो सकती है। मुख्य सेविका का जो रिवाइज आंसर की है इस हफ्ते आ जाएगी, और डीवी का रिजल्ट जनवरी में आ जाएगा आपका।
AGTA की बात करें, जो AGTA है, गन्ना पर्यवेक्षक वगैरह है, या मानचित्रकार का नोटिफिकेशन, जैसे आयोग में लोग गए थे तो उनको बताया गया था कि आप ज़्यादा परेशान ना हो, आपका नोटिफिकेशन जो है सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दिसंबर के लास्ट तक आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो दो भर्ती के नोटिफिकेशन हो सकता है कि दिसंबर लास्ट तक आपके जारी हो जाए। एक तो AGTA का है जो चौंतीस सौ छियासठ पोस्ट हैं, अच्छी खासी पोस्ट है इसमें, एक मानचित्रकार का है। तो आप इन नोटिफिकेशन के लिए तैयार रहें, लेकिन परीक्षा वगैरह सब चुनाव के बाद, इससे पहले कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो AGTA वाले भी और तुम्हारे मानचित्रकार वाले भी बहुत बहुत बार लोग ये प्रताड़ित हो चुके हैं। बहुत लोगों कब से ये पैट 2021 से भर्ती आ रही है, पैट 2022 गुजर गया, पैट 2023 आने वाला है रिजल्ट, ठीक है। तो अब आपकी जो सुनवाई होने वाली है दिसंबर लास्ट तक आप इंतजार करिए, दिसंबर लास्ट तक आपका AGTA का नोटिफिकेशन आने की प्रबल संभावना है जो आ भी जाएगा, ठीक है साथियों। आगे बात करते हैं। अब देखो, जैसे मैंने पहले बताया था ऑडिटर एक छोटी परीक्षा है, बहुत कम लोग हैं, मुट्ठी भर लोग हैं, ये मान लो साढ़े छः हज़ार के समथिंग लोग होंगे। तो वो लोगों की परीक्षा कराना आयोग को कोई बड़ी बात नहीं है। आयोग हमेशा ये चाहता है कि अगर कम साथी हैं, कम लोग हैं, तो उनकी परीक्षा लखनऊ में कराई जाए। लखनऊ में परीक्षा होगी और आपकी परीक्षा दिसंबर में हो सकती है। शेड्यूल करना, शेड्यूल कर सकता है आयोग एक दो परीक्षाओं को। ऑडिटर की परीक्षा कंफर्म है कि आपकी दिसंबर में हो सकती है। और एक्सरे टेक्नीशियन हो गया, दंत दंत चिकित्सक हो गया, इनकी परीक्षा भी एक मतलब कम से कम तीन में से दो परीक्षाएं तो कम से कम आपकी दिसंबर में हो सकती हैं। लेकिन अभी इसका कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, तो जनवरी मान सकते हो आप, जनवरी में शायद हो परीक्षा। लेकिन अभी इसकी ऑडिटर की परीक्षा, दंत चिकित्सक, एक्सरे टेक्नीशियन और एक प्रवर्तन निदेशालय ईडी में जो वो था, उसकी परीक्षा आपको लग सकता है कि आप जनवरी में भी मान सकते हो, दिसंबर में नहीं होगी तो। और आपकी बीपीओ की परीक्षा तो चुनाव के बाद ही जाएगी, मुझे ऐसा लग रहा है कि चुनाव हो जाएंगे उसके बाद बीपीओ की परीक्षा होगी, उससे पहले नहीं। और ऐसे ही जूनियर असिस्टेंट पचपन सौ बारह पोस्ट की परीक्षा भी चुनाव के बाद जाने वाली है, वो तो कोई दोहराया ही नहीं, लेकिन अब ये परीक्षा बीच में नहीं हो पाएंगी, ठीक है। कारण है क्योंकि सारा का सारा, मैं बार बार कह रहा हूँ, लोगों को इरिटेटिंग भी लगता होगा कि बार बार वो ये कहते हैं कि lekhpal bharti पे, lekhpal bharti पे ही सारा मैन पावर लगा रखा है। पैट और lekhpal bharti, पैट और lekhpal bharti, बाद बाकी किसी पे काम नहीं चल रहा है। काम चल भी रहा है तो थोड़ा मोड़ा काम चल रहा है, जिससे कुछ इसका आउटकम्स निकल के नहीं आ रहे। बाद बाकी इन्हीं दो भर्तियों पे बहुत अच्छी तरह से काम चल रहा है। अब देखो, एक चीज़ आयोग ने ये कहा है कि हम सबसे पहले पैट 2021 की जितनी भर्तियां आए हैं पेंडिंग, सभी भर्तियों को कंप्लीट कराने वाले हैं। जैसे पैट 2021 में भर्ती कौन सी रह गई, एक तो फॉरेस्ट गार्ड की है जिसका मेडिकल आपको 23 तारीख को समाप्त हो जाएगा। एक vandaroga की भर्ती है, वो उसका भी भर्ती का जो तुम्हारा फिजिकल है, पीईटी है, वो आपका जनवरी में शुरू हो जाएगा, तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद पैट 2021 की कोई भर्ती नहीं बचती है, तो पैट 2021 की भर्ती ख़त्म हो जाएंगी। तब पैट 2022 की जो भर्तियां हैं जो निकली हैं, एक भी भर्ती की परीक्षा नहीं हुई है, उसके बाद उन भर्तियों पे काम करना स्टार्ट होगा, ठीक है साथियों। तो कितना लेट चल रहा है समझ लो। पैट 2023 का रिजल्ट आने वाला है तब पैट 2023 की भर्तियों की शुरुआत होगी। पैट नोटिफिकेशन निकाल दी। इसी प्रकार से अगली बार होगा, पैट 2023 की सारी भर्तियां निकल जाएंगी, उसके बाद पैट 2022 पूरी होगी। तो इस प्रकार से भर्तियां चलती हैं। आप समझ सकते हो कि कितना सुस्त आयोग है, ढीला आयोग है, ठीक है। तो पैट 2022 पे तब काम चलेगा जब पैट 2021 की सारी भर्तियां कंप्लीट हो जाएंगी ए टू जेड। और वो दो भर्तियां बची हुई हैं, एक तो तुम्हारा फॉरेस्ट गार्ड था, उसकी भर्ती में मतलब ये मान लो कि उसका मेडिकल होम मतलब तेईस तारीख खत्म हो जाएगा, और तुम्हारी जो vandaroga है उसका भी मतलब फिजिकल होना है वो जनवरी में हो जाएगा। उसके बाद तो कोई पैट की भर्ती बचती नहीं है इक्कीस वाले की, तो बाईस वाले की तब काम शुरू होने जा रहा है, ठीक है साथियों। उसके बाद काम शुरू होगा। तो ये रहा वीडियो। वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर दबा देना, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, ठीक है साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।